Hello my dear students, I hope you are fine तो बच्चो इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे हम आगे की रिडिंग तो बच्चो आपको ध्यान होगा इसमें क्या होती है जो मैडम ग्लॉरिल जो है वो उस कलब में उस बॉल में पहुंचती है उके उस प्रोग्राम में और वहाँ पे क्या होता है शी डांस्ट शी डांस्ट मला वहे नाची विद रप्चर यानि उत्साह के साथ विद पैशन जोश के साथ इंटॉक्सिकेटेड बाई प्लेजर और आनंद के नशे में और आनंद के नशे में प्रगेटिंग आल इन दा ट्रिम्फ और सब कुछ भुलाकर अपनी सुन्दरता की विजय में सब कुछ भुलाकर अपनी सफलता की महमा में और खुशी के वादल के रूप में तो इस तर इन भावनाओं को लेकर के वो खुब नाची रही खुब नाची खो गई हूँ नास्ते नास्ते शी लेफ्ट दा बॉल विद हर हस्बेंट और उसने अपने हस्बेंट के साथ उस कलब को उस बॉल को छोड़ा यानि उससे निकली अट एराउंड फूर उकलॉक इन दा मॉनिंग और सुबे लगव चार बते वो अपने हस्बेंट के साथ उस कलब से निकली आउट इन दा स्ट्रीट और वहाँ से निकल कर उस गली में दे कोड नॉट फाइंड आ कैरेज उनको कोई गाड़ी नहीं मिली एंड बिगें टू लुक फॉर वन और इसकी तलास में लगे मला घर जाने के लिए उनको गाड़ी चाहिए थी बाहर आके देखा कोई गाड़ी नहीं दिख रही थी फिर उन्होंने देखा अंतिजार किया ढूड़ा एंड एट लास्ट और अंत में एट लास्ट में अंत में दे फाउंड वन इन दार डिस्टेंस और कुछ दूरी पर उनको एक मिल जाती है इट टुक देम एस फार एस दियर डूर इन माट्रियार स्ट्रीट नामें बच्चे माट्रियार स्ट्रीट तो उस गली तक उनके दर्वाजी तक उस गली में उनके दर्वाजी तक ये टेक्सी उनको ले गई ये गाड़ी जो है उनको उस गली में मार्ट यार स्ट्रीट में उनके घर के दर्वाजी तक ले गई और वहाँ से वो कहा चले गई अपने अपार्टमेंट में चले गई जहाँ पर वो रहा करते थे शी रिमूब्ध हर रैप्स विफूर दर ग्लास उसने अपनी चादरें जो ओल रखी थी उसने जो गाउन की जो चादर थी उसने उसको हटाया सीसे के सामने खड़े उपर के और पूरी तरह वो अपनी खुशूरती को एक बार फिर से देख सके इसलिए उसने चादर को हटाया बट लेकिन शड़नली अचानक से सी अटर अपक्राई वह है जोड से रोने लगी क्यों अचानक से ऐसा क्या हो गया बच्चों जो जोड से रोने लगी वो अब तक तो बहुत खुश थी और बहुत उसमें थी कि मैं बहुत संदर लग रही हूं ऐसे करके शी नू लॉगर पताया क्यों क्योंकि शी रोने गर्दन में कोई नेकलेस नहीं था यानि जब वो नाच रही थी एकदम नशे में चूर होकर की आनन्द में चूर होकर की तो उसका नेकलेस गिर गया था कहीं I have, वो घबरा गई I have, I have I have lost मेडम हॉलकनर्स नेकलेस मेरे पास से मेडम हॉलकनर्स का नेकलेस खो गया है They looked in the folds of her gown तो उनों ने gown की fold जो होती है, fold में जो silvete होती है जिसे लहगा होता उसमें silvete होती है, बहुत सारी ऐसी gown में होती है, तो उसमें काफी उसने ढूडा, in the pockets pockets में ढूडा, everywhere हर जगे ढूडा but did not find it लेकिन वो उनको नहीं मिला She returned towards her husband तो वो अपने husband के पास गई, उसकी तरफ देखा उसने ठीके, ये लाइन रहे गए दी बीच में उसने गोला फिर के मेडम होकनर का जो necklace है वो मुझे से खो गया है They looked in the folds उसमें ढूडा, ठीक है हर जगे ढूडा, they could not could at reach other They looked at each other वो एक दूसरी की तरफ देखने लगे, यानि उन्होंने एक दूसरी की तरफ देखा Utterly caused down और वो नीचे गिर गए यानि एक दूसरी की नजरें नीचे जुग गई You must try to your friend तुम्हें अपने दोस्त को ये बताना चाहिए Shared ही, उसने कहा उसने कहा कि तुम अभी अपने friend को, जिससे तुम ये necklace लाइते उसको inform करो That you have broken the class pop for necklace कि तुमने, कि तुम से You have broken the class क्लस्प है नी बंदन जोस में डोरी होती जो बांदने का होता है necklace को गर्दन में वो आप से तूट गया है तो इस तरह का बोला उसने कि उस friend को ये message कर आ कि कि तेरे पास से जो necklace था उसका बंदन तूट गया है That you have broken the Clasp of her necklace उसकी necklace का बंदन तूट गया है And that you are having it Mended और तुम उसको Repair करने के लिए बनवाने के लिए ठीक कराने के लिए उसको जाओगी मिल्ला विस तरह से That will give us time इससे क्या होगा That will give us time इससे हमें समय मिल जाएगा To turn round उसको बापस करने का समय मिल जाएगा She wrote as he directed बनला उसने उसके husband ने जैसा बोला उसने वैसा ही लिख करके Phone पे send कर दिया message At the end of week और हफता के अंत में सब्ता जब एक हफता बीद गया They had lost all hopes उनको कोई उम्मीद नहीं थी अब वो उम्मीद खोचुके थी बलब एक हफते तक उनने खोब रूडा खोब कोशिश की लेकिन उनको नहीं मिला तो उनकी उम्मीद भी छूट गई थी कि अब तक नहीं मिला तो अब क्या मिलेगा Laurel declared तो Laurel ने बोला We must consider how deplaced that ornament तो हमें यह विचार करना होगा कि किस तरह से यह ornament वो वापस करना होगा The next day और अगले देन they went from dweller to dweller वो एक dweller से दूसरे dweller तक गए ठीके seeking a necklace for diamond or which seemed exactly like the one और उसी तरह का necklace diamond का necklace देखने के लिए head borrowed one they had borrowed जो उन्होंने उदहार लिया था उसी तरह का diamond का necklace वो दुकान पे सर्च कर रहे थे कि इस तरह का diamond का necklace मिल लिया जिससे के उसको return कर सके it was worth 40,000 francs और इसकी जो cost थी इसकी जो कीमत थी कितने थी 40,000 francs यानि 40,000 francs laurel possessed 18,000 laurel के पास कितने थे 18,000 थे 18,000 francs which his father had left him जो कि उसके father ने उसके लिए छोड़े थे he would borrow the rest और उसने बाकी के उधार लिए when madam laurel took back the necklace जब madam laurel उस necklace को वापस ले गई किस के पास? madam faulkner के पास shared her तो उसने कहा shared her with a chilly manner तो उसने एक ठंडे तरीके से कहा क्या कहा? you should have returned it sooner तो मैं ये जल्दी वापस कर देना चाहिए था I might have needed it मुझे इसकी जरूरत पढ़ सकती थी तो बच्चो आज की वीडियो में पास इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो ततक लिए बाए और टेक केर थैक्स वर वाचिंग